Hello everyone, welcome to class number 121 of the chapter PROGRAMMING USING C. तो आज हम प्रैक्टिस करेंगे और एक सी प्रोग्राम। तो आज का हमारा प्रोग्राम का क्वेश्चन है write a program in C to display the Fibonacci series. तो एक Fibonacci series हमें दिखाना है। तो Fibonacci series क्या है पहले उसके बारे में हम समझेंगे, फिर Fibonacci series को एज ए आउटपुट डिस्प्ले करने के लिए हम कैसे एक सी प्रोग्राम लिखेंगे, फिर उस टॉपिक के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए पहले समझते हैं कि ये Fibonacci series है क्या। ओके, तो जैसे कि कोई भी Fibonacci series में हमारा जो शुरुआत होता है वो शुरुआत हमेशा जीरो एंड वन से ही होता है। ओके, मतलब हमारा फर्स्ट जो नंबर है Fibonacci series का वो जीरो होता है और सेकंड नंबर जो है वो हमेशा वन होता है। उसके बाद Fibonacci series में क्या होता है, जो दो नंबर्स हैं उनको हम ऐड करते हैं। ऐड करने के बाद हमें मिलता है थर्ड नंबर। थर्ड नंबर जब मिलता है तो फर्स्ट नंबर को हम छोड़ देते हैं, नेक्स्ट जो दो नंबर रहा उसको फिर हम ऐड करते हैं तो मिला और एक नंबर। फिर इस नंबर को छोड़ देते हैं, फिर इन दो नंबर को ऐड करेंगे मिलेगा और एक नंबर। फिर इसको छोड़ेंगे, इन दो नंबर्स को ऐड करेंगे मिलेगा और एक नंबर। फिर इसको छोड़ेंगे, इन दो नंबर्स को ऐड करेंगे मिलेगा और एक नंबर। फिर इन दोनों नंबर्स को ऐड करेंगे मिलेगा और एक नंबर। तो ऐसे ही हम जो नंबर्स ऐड करते करते जा रहे हैं तो इस सीरीज को हम बोलते हैं Fibonacci series, जहां पे हमें क्या मिला, zero one one two three five eight thirteen. This is a Fibonacci series. तो ये Fibonacci series ऐसे चलता जाएगा, एट प्लस थर्टीन और एक नंबर यहाँ पे मिलेगा हमें, जैसे कि हमें यहाँ पे मिलेगा कितना, ट्वेंटी वन। फिर इन दोनों को ऐड करेंगे और एक नंबर मिलेगा, फिर इन दोनों को ऐड करेंगे और एक नंबर मिलेगा। तो ये जो सीरीज हमें मिल रहा है इस तरह के सीरीज को हम बोलते हैं Fibonacci series. Okay, so Fibonacci series में जो फर्स्ट दो नंबर्स हैं वो हमेशा फिक्स्ड रहते हैं, वो है जीरो एंड वन। इसीलिए फर्स्ट नंबर को स्टोर करके रखने के लिए हम एक वेरिएबल यूज करेंगे प्रोग्राम में एन वन। सेकंड वैल्यू को स्टोर करके रखने के लिए यूज करेंगे और एक वेरिएबल एन टू। उसके बाद ये सारे नंबर्स जो हैं ये एन थ्री वेरिएबल को यूज करके हम एक एक करके क्या करेंगे, इंक्रीमेंट करेंगे। ओके, तो इसके लिए अगर प्रोग्राम लिखा जाए तो कैसे लिखें, तो चलिए इसके इसको हमने सिंपल तरीके से ये समझा कि Fibonacci series क्या है। तो अभी इसको हम क्या करेंगे, प्रोग्राम के थ्रू कैसे लिखेंगे, एक प्रोग्राम हमें Fibonacci series कैसे प्रोवाइड करेगा उस टॉपिक के बारे में चलिए डिस्कशन शुरू करते हैं। जैसे कि कोई भी सी प्रोग्राम हमारा शुरू होता है कहाँ से, कोई भी सी प्रोग्राम हमारा शुरू होता है हैश इंक्लूड प्री प्रोसेसर से, जिसको यूज करके हम हेडर फाइल्स को हमारे प्रोग्राम में ऐड करते हैं। वैसे ही यहाँ पे भी हम शुरू करेंगे हमारे प्रोग्राम को हैश इंक्लूड प्री प्रोसेसर से। By using hash include pre processor हम उन सारे हेडर फाइल्स को हमारे प्रोग्राम में ऐड कर सकते हैं जिन जिन हेडर फाइल्स को हम हमारे प्रोग्राम में ऐड करना चाहते हैं। उसके बाद हम मेन फंक्शन को यहाँ पे अप्लाई करेंगे और मेन फंक्शन को ओपन करेंगे। मेन फंक्शन को ओपन करने के बाद वो सारे वेरिएबल्स को डिक्लेयर करेंगे जो सारे वेरिएबल्स हमें चाहिए एक Fibonacci series को डिस्प्ले करने के लिए एज ए आउटपुट। तो एक Fibonacci series में हमारा जो इनिशियल वैल्यू क्या होता है, एन वन जो कि जीरो, एन टू जो कि वन। ओके, उसके बाद और एक एक्स्ट्रा वेरिएबल लेंगे एन थ्री।
उसके बाद हम क्या करेंगे, और एक वेरिएबल हमने लिया एन थ्री उसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, हमें इतना ही लेते हैं, और क्या वेरिएबल अगर रिक्वायरमेंट पड़ेगा आगे तो उसके हिसाब से हम लेंगे। तो और एक वेरिएबल हम यहाँ पे लेंगे कि हम जो Fibonacci series में डिस्प्ले करना चाहते हैं, Fibonacci series डिस्प्ले करना चाहते हैं, उस Fibonacci series में कितना ठो एलिमेंट हम दिखाना चाहते हैं, जैसे कि zero one one two okay three five eight thirteen. तो यहाँ पे कितना तो वैल्यू हुआ, one two three four five six seven eight. एक Fibonacci series में हमें कितना ठो एलिमेंट, कितना ठो वैल्यू दिखाना है, उसको स्पेसिफाई करने के लिए यूज करेंगे और एक वेरिएबल। ओके, मैंने यहाँ पे ले लिया नंबर। ओके, तो अभी देखते हैं अगर और कोई वेरिएबल आगे जरूरत पड़ेगा हम यहाँ पे ऐड करेंगे। तो पहले यूजर को हम मांगेंगे कि हम जो Fibonacci series as a output दिखाना चाहते हैं, उस Fibonacci series में हम कितना एलिमेंट दिखाना चाहते हैं, कितना ठो वैल्यू दिखाना चाहते हैं। ओके, यहाँ पे जो वैल्यूज आप देख रहे हो कितना ठो वैल्यूज दिखाना चाहते हैं, पहले यूजर से हम वो इनपुट वैल्यू लाएंगे। Okay, enter the number of elements, user को बोलेंगे enter the number of elements, number of element input करो कि कितना नंबर ऑफ एलिमेंट आप एक Fibonacci series में देखना चाहते हो। उसके बाद यूजर जो वैल्यू इनपुट करेगा उसको रीड करने के लिए यूज करेंगे स्कैनएफ फंक्शन। तो यूजर जबकि इंटीजर वैल्यू इनपुट करेगा उसको रीड करने के लिए यूज करेंगे फॉर्मेट स्पेसिफायर परसेंटेज डी, और उसको स्टोर करके रखेंगे किसमें, एम परसेंट नंबर, मतलब नंबर वेरिएबल के एड्रेस में जाके हम उस वैल्यू को स्टोर करके रखेंगे। उसके बाद कोई भी Fibonacci series का शुरुआत वैल्यू क्या होता है, जीरो एंड वन। तो फर्स्ट हम जीरो एंड वन की वैल्यू को प्रिंट करेंगे। जीरो का वैल्यू किसमें स्टोर है, एन वन में। वन का वैल्यू किसमें स्टोर है, एन टू में। तो फर्स्ट हम जीरो एंड वन का वैल्यू प्रिंट करेंगे। Okay, print F forward slash N मतलब न्यू लाइन कैरेक्टर कांस्टेंट, जिसको यूज करके हम न्यू लाइन क्रिएट करेंगे। न्यू लाइन क्रिएट करने के बाद परसेंटेज डी मतलब फर्स्ट एन वन का वैल्यू जीरो प्रिंट करेगा। अगेन परसेंटेज डी जो कि एन टू का वैल्यू वन प्रिंट करेगा। Okay, N one comma N two, N one and N two का वैल्यू प्रिंट करेगा। N one and N two का वैल्यू प्रिंट करने के बाद फिर हम क्या करेंगे, N one and N two के वैल्यूज को ऐड करके हम वहां पे क्या करेंगे, एन थ्री वेरिएबल में स्टोर करेंगे। तो एन थ्री वेरिएबल में हमने क्या किया, यहाँ पे N one and N two का वैल्यू ऐड करके स्टोर कर लिया। ओके, तो नेक्स्ट क्या प्रिंट करेगा, फर्स्ट तो जीरो वन प्रिंट कर चुका है, zero plus one one, N three में हमने स्टोर कर लिया कितना, एन थ्री में हमने स्टोर कर लिया जीरो प्लस वन वन। तो अभी वन को प्रिंट करेंगे, तो इसके लिए फिर से यहाँ पे यूज करेंगे print F function percentage D और प्रिंट करेगा किसका वैल्यू, एन थ्री का वैल्यू। एन थ्री का वैल्यू कितना है, वन, वन प्रिंट करेगा। उसके बाद सपोज मैंने यहाँ पे one two three four five six seven eight, यहाँ पे मैंने नंबर इनपुट किया है एट कि मुझे आठ ठो एलिमेंट मेरे Fibonacci series में देखना है, बट अभी तक तो हमने सिर्फ तीन ही देखा है। ओके, तो अभी और भी पांच देखने हैं, तो उसके लिए हमें लूपिंग चाहिए। कोई एक पर्टिकुलर स्टेटमेंट को बार बार एग्जीक्यूट करने के लिए हमें लूपिंग की जरूरत है, चाहे वो फॉर लूप हो, व्हाइल लूप हो, do while loop हो।
जब हमें पता है कि कितना बार हमारे लूपिंग को एग्जीक्यूट करना है तो वहाँ पे हम कौन सा लूप यूज़ करते हैं? फॉर लूप। तो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे फॉर लूप। ओके, तो फॉर लूप जब भी यूज़ करते हैं और एक वेरिएबल हमें चाहिए होता है आई, तो यहाँ पे हमने लिया और एक वेरिएबल आई। ओके, तो आई का वैल्यू यहाँ पे मैं कितना लूँगा, देखो मुझे कितना बार रिपीट करना है, आठ बार। आठ बार में से दो बार रिपीट हो चुका है क्योंकि दो बार वैल्यू हमने नॉर्मली प्रोवाइड कर लिया है। तो काउंटिंग कहाँ से शुरू होगा, थ्री से। ओके, मतलब टू जो है दो बार हम काउंट कर चुके हैं, इसलिए आई का वैल्यू मैंने कितना लिया, आई का वैल्यू हमने लिया टू। टू मतलब हम काउंटिंग नॉर्मली कहाँ से शुरू करते हैं, जीरो से। ओके, तो मैं यहाँ पे काउंटिंग कहाँ से शुरू करूँगा, टू से। टू से काउंटिंग शुरू करने के बाद जबकि हम काउंटिंग, मुझे कितना ठो एलिमेंट देखना है, आठ ठो, मतलब जीरो से लेके सेवन तक काउंटिंग करना पड़ेगा। लेकिन मैं ऑलरेडी दो ठो काउंट कर चुका हूँ, मतलब जीरो काउंट कर चुका हूँ, वन में काउंट कर चुका हूँ। अभी मुझे नंबर टू पोजीशन से काउंट करना है, मतलब तीसरे नंबर पोजीशन से काउंट करना है। तो तीसरे नंबर पोजीशन कितना है, टू। तो आई का वैल्यू मैंने लिया यहाँ पे टू। उसके बाद हम यहाँ पे कंडीशन देंगे I less than number. Okay, अगर हम आई का वैल्यू वन से काउंट शुरू करते तो आई का वैल्यू हम यहाँ पे क्या लेते, थ्री। और यहाँ पे कंडीशन हम क्या देते, I less than equals to number, मतलब वन से लेके एट तक अगर हम काउंट करते तो नंबर वन पोजीशन काउंट कर चुके हैं, नंबर टू पोजीशन काउंट कर चुके हैं, नंबर थ्री पोजीशन से हमें काउंट करना है, तो आई का वैल्यू हम कहाँ से लेंगे, थ्री। अगर मैं I less than equals to number लेता हूँ, मतलब अगर वन से लेके एट तक काउंट करते हैं तो, अगर जीरो से लेके सेवन तक काउंट करते हैं तो वहाँ पे आई का वैल्यू टू लेंगे। ओके, तो हम थ्री से काउंट करते हैं, काउंटिंग इजी होगा इसीलिए I equals to three, I less than equals to number, then I plus plus. Okay, तो ये प्रोसेस कब तक चलेगा? तो यहाँ पे मैंने फॉर लूप को ओपन किया, ओपन करने के बाद फर्स्ट काउंट करेगा, ये लूपिंग चलेगा कब तक, जब तक ये कंडीशन ट्रू होगा, मतलब जब तक आठ ठो एलिमेंट डिस्प्ले नहीं कर लेता तब तक ये लूपिंग चलेगा। तो हम यहाँ पे जो Fibonacci series हमने समझा कैसे करते थे, ये दो नंबर्स को ऐड करते थे, दो नंबर्स को ऐड करने के बाद एक वैल्यू मिलता था जिसको हम एन थ्री में स्टोर कर लेते थे। फिर इसका वैल्यू, ये एन वन का वैल्यू था, ये एन टू का वैल्यू था, और ये जो वैल्यू मिला ये एन थ्री का वैल्यू है। तो फिर हम क्या करते हैं, इसको कैंसिल कर देते हैं। अभी इसको एन वन के हिसाब से कंसिडर करते हैं, ओके, और इसको एन टू के हिसाब से कंसिडर करते हैं। इन दोनों को ऐड करके फिर नया वैल्यू जो आएगा वो होगा एन थ्री। मतलब एन टू में जो वैल्यू था उस वैल्यू को हम किसको प्रोवाइड करते हैं, एन वन को। मतलब एन टू में जो वैल्यू था वो किसको प्रोवाइड करेंगे, एन वन को। एन वन को किसका वैल्यू हमने प्रोवाइड किया, एन टू का। और एन टू को किसका वैल्यू हमने प्रोवाइड किया, एन थ्री का। एन थ्री में जो वैल्यू स्टोर था, एन थ्री का वैल्यू हमने किसको प्रोवाइड किया, एन थ्री का वैल्यू हमने प्रोवाइड किया एन टू को। ओके, वैल्यू हमने प्रोवाइड कर दिया। वैल्यू हमने प्रोवाइड करने के बाद यहाँ पे फॉर लूप क्लोज, ये लूपिंग तब तक चलेगा, कब तक, जब तक हमारा ये कंडीशन ट्रू हो रहा है, मतलब आठ बार एलिमेंट डिस्प्ले ना करने तक ये लूपिंग चलता रहेगा। ये लूपिंग चलते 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 आठ वैल्यू वो आठ एलिमेंट प्रिंट कर देगा। आठ एलिमेंट प्रिंट करने के बाद हमारा प्रोग्राम खत्म। प्रोग्राम को हम वहाँ पे क्या करेंगे, क्लोज कर देंगे। ओके, तब तक आउटपुट हमें क्या मिलेगा, पहले तो हमने यहाँ पे प्रिंट कर दिया था जीरो एंड वन, प्रिंट करेगा जीरो वन।
ओके, उसके बाद हमने यहाँ पे लिया फ़र्स्ट परसेंटेज डी वन, फिर आएगा टू, फिर क्या आएगा थ्री, फिर आएगा फाइव, फिर आएगा एट, फिर आएगा थर्टीन। ओके, तो चलिए अभी इसको हम प्रैक्टिकली करके देखते हैं कि ये प्रॉपरली काम कर रहा है कि नहीं, हमें एक Fibonacci series प्रोवाइड कर रहा है या नहीं। तो जैसे कि कोई भी सी प्रोग्राम हम शुरू करते हैं हैश इंक्लूड प्री प्रोसेसर से, तो इसको भी हम शुरू करेंगे हैश इंक्लूड प्री प्रोसेसर से, और वहाँ पे उस हैश इंक्लूड प्री प्रोसेसर को यूज़ करके हम ऐड करेंगे हेडर फाइल्स को, जो भी हेडर फाइल्स हमें हमारे प्रोग्राम में ज़रूरी है। हेडर फाइल्स को ऐड करने के बाद हम यूज़ करेंगे मेन फ़ंक्शन। मेन फ़ंक्शन को ओपन करेंगे। मेन फ़ंक्शन को ओपन करने के बाद डिक्लेयर करेंगे वो वेरिएबल्स जो वेरिएबल्स हमें एक Fibonacci series प्रोग्राम को करने के लिए ज़रूरी है। वेरिएबल्स को डिक्लेयर करेंगे पहले। वेरिएबल्स को डिक्लेयर कर लेने के बाद जो भी वेरिएबल्स चाहिए हमने ऑलरेडी जान लिया है क्या क्या वेरिएबल्स चाहिए। वेरिएबल्स को लेने के बाद हम क्या करेंगे, C L R S C R function use करेंगे, जबकि कोनियो फ़ंक्शन हमने, कोनियो हेडर फ़ाइल हमने यहाँ पे यूज़ किया है। उसके बाद प्रिंटफ फ़ंक्शन यूज़ करके यूज़र को बताएँगे कि आप यहाँ पे स्पेसिफाई करो कितना नंबर ऑफ़ एलिमेंट आप अपने Fibonacci series में देखना चाहते हो। Enter the number of elements, कितना नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स आप अपने Fibonacci series में देखना चाहते हो वो स्पेसिफाई करो। वो स्पेसिफाई करो, जब हमने मैसेज दे दिया तो यूज़र तो स्पेसिफाई करेगा, तो उसको रीड करने के लिए यूज़ करेंगे स्कैनएफ फ़ंक्शन, जबकि यूज़र एक इंटीजर वैल्यू इनपुट करेगा उसको रीड करने के लिए यूज़ करेंगे फॉर्मेट स्पेसिफायर परसेंटेज डी, और उसको हम स्टोर करेंगे किसके, किसमें, नंबर वेरिएबल के एड्रेस में लेके स्टोर करके रखेंगे। ओके, उसके बाद Fibonacci series शुरू होता है कहाँ से, जीरो एंड वन से। तो जीरो एंड वन तो ऑलरेडी हमने लिया है N one N two variable में, तो हम वहाँ पे क्या करेंगे, जीरो एंड वन के वैल्यू को पहले प्रिंट करेंगे। ओके, जीरो एंड वन के वैल्यू को पहले क्या करेंगे, जीरो एंड वन के वैल्यू को पहले हम प्रिंट करेंगे। तो एन वन का वैल्यू, एन वन में जीरो है, एन टू में वन है, तो पहले हमने जीरो एंड वन का वैल्यू प्रिंट कर लिया। जीरो एंड वन का वैल्यू प्रिंट करने के बाद फॉर लूप यूज करके फिर बाकी हम एलिमेंट्स को हमारे सीरीज का क्या करेंगे, प्रिंट करेंगे। तो यहाँ पे हम ऑलरेडी दो वैल्यू प्रिंट कर चुके हैं, थर्ड वैल्यू से प्रिंट करना है तो आई का वैल्यू हम लेंगे थ्री, क्योंकि हमें टोटल सपोज मैंने नंबर ऑफ एलिमेंट इनपुट किया है एट, मुझे आठ ठो एलिमेंट मेरे Fibonacci series में प्रिंट करना है। वहाँ से दो ठो तो मैंने प्रिंट कर लिया जीरो एंड वन, और कितने प्रिंट करने हैं, छह ठो, मतलब दो ठो प्रिंट कर लिया हूँ, मतलब मुझे तीन नंबर एलिमेंट को प्रिंट करना है। तो आई का वैल्यू तब क्या रहेगा, थ्री। तो आई का वैल्यू कहाँ तक जाएगा, condition I less than equals to number, जो नंबर हमने इनपुट किया है वहाँ तक हमारा लूपिंग चलेगा। तो एक एक करके इंक्रीमेंट होगा value I plus plus. Okay, फिर फॉर लूप को ओपन करेंगे। फॉर लूप को ओपन करने के बाद n1 and n2 का वैल्यू को ऐड करके हम स्टोर करेंगे किसमें, n3 में। N3 के वैल्यू को पहले प्रिंट करेंगे प्रिंटफ फंक्शन यूज करके।
N3 के वैल्यू को प्रिंट करने के बाद फिर हम क्या करेंगे, N2 के वैल्यू को स्टोर करेंगे N1 में और N3 के वैल्यू को स्टोर करेंगे N2 में। ओके, तो ये लूपिंग तब तक चलेगा जब तक हमारा कंडीशन सही होता रहेगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, प्रोग्राम खत्म। तो यहाँ पे हम यूज करेंगे get ch function. Get ch function को यूज करने के बाद मेन फंक्शन को क्लोज करेंगे। अभी प्रोग्राम को कंपाइल करके देखते हैं कि प्रोग्राम प्रॉपरली सही है या नहीं। सही है, कुछ भी एरर नहीं है। अब इसको रन करके देखते हैं कि सही से हमें आ, हम जितना नंबर ऑफ एलिमेंट इनपुट करेंगे उतना तो हमें एलिमेंट हमारे Fibonacci series में सही से डिस्प्ले कर रहा है या नहीं। तो अगर मैं यहाँ पे एलिमेंट एंटर कर रहा हूँ एट, तो आठ एलिमेंट दिखाना चाहिए, दिखा रहा है यहाँ पे जीरो वन वन दिखाया आठ एलिमेंट। ओके, फिर से रन करके देख लेते हैं। यहाँ पे ब्लैंक स्पेस नहीं दे रहा, हम ब्लैंक स्पेस यहाँ पे प्रोवाइड कर लेते हैं। ओके, कंपाइल करके देखते हैं इसको, फिर से रन करके देखते हैं फिर से। तो नंबर ऑफ एलिमेंट अगर हम यहाँ पे इनपुट करते हैं एट, तो आठ एलिमेंट हमें दिखाना चाहिए, दिखा रहा है, देखो zero one one two three five eight thirteen, आठ एलिमेंट हमें दिखा रहा है। तो अगर वहां पे हम नंबर ऑफ एलिमेंट जितना इनपुट करेंगे वो क्या करेगा, Fibonacci series में हमें उतना नंबर ऑफ एलिमेंट डिस्प्ले करेगा। तो zero plus one one, one plus one two, one plus two three, two plus three five, three plus five eight, five plus eight thirteen. Okay, तो आठ एलिमेंट हमें दिखा रहा है कि नहीं, one two three four five six seven eight. तो आप जितना नंबर ऑफ एलिमेंट देखना चाहते हो अपने Fibonacci series में इस प्रोग्राम के थ्रू आप क्या कर सकते हो, अपने Fibonacci series में उतना नंबर ऑफ एलिमेंट इजीली देख सकते हो। तो आज के क्लास का हमारा डिस्कशन का टॉपिक ये था कि हमें एक सी प्रोग्राम लिखना है जहां पे हम एक Fibonacci series को एज ए आउटपुट डिस्प्ले कर सकें, जिस टॉपिक के बारे में आज के क्लास में हमने डिस्कस किया। सो नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे ऐसे और कुछ टॉपिक्स के बारे में। I think आज के क्लास में हमने जिस टॉपिक के बारे में डिस्कस किया आप लोगों को समझ आ गया है। आज के लिए इतना ही, thank you.